2024 में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं Manak Gupta और अब मेरे साथ इस सेशन में लाइव जुड़ रहे हैं केंद्रीय मंत्री sanjeev balyan, जो कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे यूपी बल्कि पूरे देश में BJP और केंद्र सरकार का एक प्रमुख चेहरा है। बहुत स्वागत sanjeev balyan News24 पर, और यहां ऑडियंस भी है, जोरदार तालियों के साथ आपका स्वागत कर रही है। संजीव जी, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप, क्या चल रहा है?
बढ़िया हूं मानक जी, बिल्कुल अच्छा, बिल्कुल अच्छा।
संजीव जी की आवाज मुझे नहीं मिल रही है। संजीव जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
आवाज इस, बिल्कुल सुन पा रहा हूं मानक जी, बिल्कुल आवाज आपकी अच्छी आ रही है मेरे पास तक।
हाँ, अब आ रही है आपकी आवाज, अब आ रही है। हाँ, अब आ रही है आपकी आवाज और बहुत बढ़िया आ रही है, बड़े फ्रेश लग रहे हैं आप।
हाँ जी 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 मानक जी।
प्रचार शुरू हुआ भी या नहीं हुआ संजीव जी?
<laughs> थोड़ा हम और आप हम और आप हम और हम और आप थोड़ा दूर हैं, आवाज पहुंचने में समय लग रहा होगा मुझे ऐसा लगता है।
हाँ बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ चेहरे से बहुत फ्रेश लग रहे हैं।
और मानक जी मैं एक बात बताऊं, मैं पांच के साल पांच साल प्रचार में रहता हूं, मैं पूरे पांच साल प्रचार में रहता हूं, मेरे पांच साल में कोई छुट्टी नहीं होती। मैं या तो दिल्ली मंत्रालय में होऊंगा या दौरे पर होऊंगा या क्षेत्र के गांव में मिलूंगा आपको। तो मेरे लिए कोई प्रचार में होना एक लगातार कंटिन्यूअस प्रोसेस है,
मतलब मोदी जी की तरह आप भी 365 दिन काम करते हैं, 5 साल एक भी छुट्टी नहीं।
कोई छुट्टी नहीं। आप मेरे क्षेत्र में पूछ सकते हैं कि कोई शनिवार इतवार आज तक ऐसा नहीं गया पांच साल में जब मैं दोनों दिन अपने घर पे लोगों से ना मिलता हूं, जो मेरे मिलने के दो दिन है, और बाकी दिन मैं अपने क्षेत्र में या मंत्रालय या बाहर, लेकिन मुझे याद नहीं कि मैंने कोई छुट्टी ली हो।
तो जरा थोड़ा बताइए, क्योंकि आप जमीन पर पूरे 5 साल रहे, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इस समय क्या मूड है लोगों का, लोग क्या चाह रहे हैं वहां के पश्चिमी यूपी के लोग?
जी। जो 2014 में मूड था, ऐसा लगता है सेम चुनाव है। 2014 का जो चुनाव था, मेरे ऐसा याद आता है जब मैं गांव में जा रहा हूं, जब मैं लोगों के बीच में जा रहा हूं और जो रेस्पॉन्स मिल रहा है लगातार, तो ऐसा लगता है कि 2014 के चुनाव जैसा जोश, जैसा जुनून मुझे वही दिखाई देता है और कहीं ना कहीं 2014 की तर्ज पे ही चुनाव जा रहा है।
लेकिन इस बार 2014 से तुलना आप कैसे कर सकते हैं? इस बार तो जयंत चौधरी आपके साथ हैं और उनका गढ़ भी पश्चिमी यूपी माना जाता है।
बिल्कुल जयंत जी साथ हैं और उनके साथ होने से दोनों पार्टियों को फायदा है। दो जगह उनके उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं, बागपत और बिजनौर, वहां भारतीय जनता पार्टी साथ है और बाकी पश्चिम उत्तर प्रदेश की सीटों पर लोकदल हमारे साथ है। और लोकदल का एक मजबूत कार्यकर्ता होता है हमेशा से ही, लोकदल का वोटर भी वोटर से ज्यादा हर वोटर कार्यकर्ता होता है, तो कार्यकर्ताओं की एक बड़ी फौज है, वो भी हमारे साथ है, तो निश्चित रूप से उसका भी बहुत बड़ा फायदा पश्चिम उत्तर प्रदेश में मिलने जा रहा है।
अब पिछले चुनाव में तो आपने अजीत सिंह को पटखनी दे दी थी, क्या बड़ा उलटफेर कर दिया था आपने। राष्ट्रीय लोकदल के प्रमुख को, अजीत सिंह को आपने धूल चटा दी थी। इस बार वो आपके साथ हैं, तो वोटर कंफ्यूज नहीं होगा क्या?
देखिए, पहली बात तो वो बहुत बड़े नेता थे चौधरी अजीत सिंह, शायद सात बार, छह या सात बार सांसद रहे, कई बार केंद्र में मंत्री रहे और मैं उनके सामने, मेरे से बहुत बड़े नेता थे। लेकिन हर चुनाव की अपनी परिस्थितियां होती हैं, हर चुनाव अलग तरीके से लड़ाता है, तो बहुत नज़दीक के अंतर से मैं वो चुनाव जीत पाया था। लेकिन बड़े नेता वही थे, किसी चुनाव से कोई नेता छोटा या बड़ा नहीं होता, चुनाव तो परिस्थितियां और समीकरण पर आधारित ज़्यादा होता है।
किसान आंदोलन एक बार फिर से आपने देखा होगा पिछले कुछ हफ्तों से, महीनों से जोर पकड़ रहा है और चुनाव से ठीक पहले क्या पश्चिमी यूपी में, यूपी में इसका कोई असर पड़ेगा?
देखिए, पश्चिम उत्तर प्रदेश में इसलिए सर मुझे लगता है नहीं पड़ेगा क्योंकि पश्चिम उत्तर प्रदेश की फसल मुख्य रूप से गन्ना है और गन्ने का एमएसपी से कोई संबंध नहीं है। हमारे गन्ने की एसएपी डिक्लेयर होती है जो प्रदेश सरकार डिक्लेयर करती है, तो प्रदेश सरकार डिक्लेयर करती है, सारा गन्ना शुगर मिल जाता है। तो हमारे जो मांग लेके पंजाब के किसान चल रहे हैं उस मांग का पश्चिम उत्तर प्रदेश से कोई संबंध नहीं है। दूसरी बात, मुझे भी ऐसा लगता है कि अगर आप रिकॉर्ड उठाएंगे डाटा <clears throat> तो पूरे देश में सबसे ज़्यादा एमएसपी में खरीद पंजाब में होती है। पंजाब में दो फसलें मुख्य रूप से पैदा करते हैं, चावल और गेहूं। दोनों फसलें एफसीआई के द्वारा केंद्र सरकार खरीदती है। तो मुझे कई बार समझ में नहीं आता कि जब पहले से एमएसपी पे पूरी खरीद पंजाब में है और मेरे यहाँ एसएपी है, गन्ने की खरीद है, गन्ने की खरीद सब शुगर मिल करते हैं, तो कई बार समझ में नहीं आता कि क्यों बहुत सी बातें क्यों हो रही है।
क्या आपका ये कहना है या आप ये इशारा कर रहे हैं बालियान जी कि इस बार जो किसान आंदोलन फिर से शुरू हुआ चुनाव से ठीक पहले, वो राजनीतिक साजिश भी हो सकती है?
देखिए, चूंकि पंजाब का मामला है, बहुत स्पष्ट मुझे कुछ पता नहीं और कोई भी वक्तव्य बिना बात के देना वो अच्छा नहीं होता। मैं हमेशा एक बात का पक्षधर रहा हूं कि किसान संगठन होने चाहिए, किसान संगठन किसानों की आवाज़ उठाने के लिए हमेशा हर सरकार में रहने चाहिए। जब मैं कृषि राज्य मंत्री था तो मेरे याद है शायद ऐसे कोई दो तीन महीने गए हों जब पूरे देश का किसान नेता आता तो मैं हर किसान नेता को रिसीव करता था, उनसे बात करता था। ऑफिशियली भी बुलाते थे, अनऑफिशियली बुलाते थे। तो किसान नेता और किसान संगठन किसानों की आवाज़ है और किसानों की समस्या उन्हें उठाते रहना चाहिए। लेकिन किसी भी समस्या का समाधान बातचीत सरकार से होकर ही हो सकता है। आंदोलन अपनी जगह, लेकिन आंदोलन की परिणति हमेशा बातचीत के द्वारा समस्या के हल में होती है। तो किसान संगठनों को अपनी बात रखनी चाहिए, सरकारों को उनकी बात सुननी चाहिए, बातचीत का दौर जारी रहना चाहिए और जो बेहतर किसान के लिए हो सकता है वो हमेशा होना चाहिए।
अब बालियान जी, आपने 2014 के चुनाव को याद दिलाया और आपने कहा इस बार भी बिल्कुल वही हालात हैं। 2014 का चुनाव जब हुआ था तब आपको याद होगा मुजफ्फरनगर दंगों का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा बना था और उसका फायदा भी BJP को मिला था। क्या वो दंगों वाला मुद्दा अब खत्म हो गया है? बल्कि अगर मैं इस तरह पूछूं, मुजफ्फरनगर दंगों के जख्म भर गए हैं क्या?
मैं पहली बार ये बात बता रहा हूं किसी को, इन 10 साल में 2013 से 24 के बीच में 2024 के 11 साल हो चुके करीब, ज़्यादातर जो आपस में मुकदमे थे उस दंगों में दोनों पक्ष के लोग मारे गए, हिंदू भी मारे गए थे, मुस्लिम भी मारे गए थे। खाई बहुत बड़ी थी, लेकिन उसके बाद हम सब ने बैठ के और ज़्यादातर जो आपस में बातचीत हुई है उसमें मैं भी शामिल रहा हूँ और बहुत से लोग शामिल रहे हैं। ज़्यादातर मुकदमे जो मुजफ्फरनगर दंगे के थे दोनों पक्ष की तरफ से, ज़्यादातर मुकदमों में फैसले हो चुके हैं आपस में हमने बैठकर सामाजिक तौर पे, बहुत से मुकदमे उनमें से समाप्त हो चुके हैं। मुजफ्फरनगर दंगे के घाव पूरी तरह भर चुके हैं और इस चुनाव में मुजफ्फरनगर दंगे का किसी तरफ से कोई जिक्र नहीं है। ये चुनाव पिछले 10 साल के मोदी जी के डेवलपमेंट के एजेंडे पे भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही है, प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार। 10 साल में केंद्र सरकार ने और 7 साल में प्रदेश सरकार ने जो काम किए उन काम को लेकर हम जनता के बीच में दंगा और झगड़े जैसी कोई बात अब यहाँ नहीं पाए। 10 साल प्यार मोहब्बत और भाईचारे के बहुत शानदार माहौल जनपद मुजफ्फरनगर में इस समय, ना कोई जातीय तनाव है ना धार्मिक तनाव है, सब भाईचारे के साथ प्यार से रह रहे हैं।
अगर सब कुछ ठीक है बालियान जी, तो पश्चिमी यूपी के इलाके में ही राकेश टिकैत क्यों आपके खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं लगातार? वो तो कह रहे हैं हिंदू मुस्लिम के बीच खाई भी है, BJP जहर फैला रही है, किसान भी खुश नहीं है। राकेश टिकैत तो बिल्कुल झंडा उठाए हुए हैं अभी भी।
देखिए, किसान नेताओं का काम है सरकार की आलोचना करना और हमें किसान की समस्या बताना। आप किसान नेताओं से ये उम्मीद क्यों करते हो कि सरकार की बड़ाई करें? उनका अपना काम है, वो अपना काम कर रहे हैं अच्छी तरह से, किसानों की समस्या उठाने का हमारा काम है, जो भी हम कर सकते हैं बेहतर किसान के लिए वो करना। दूसरी बात, वो किसानों की बात उठा रहे हैं, हिंदू मुस्लिम की कोई बात मुझे नहीं लगता कि वो उठा रहे होंगे, क्योंकि पश्चिम उत्तर प्रदेश ही नहीं पूर्व उत्तर प्रदेश में कहीं हिंदू मुस्लिम जैसी समस्या कहीं है ही नहीं। आप खुद आइए देखिए, अगर कोई आपको बताए मुजफ्फरनगर में 10 साल में कोई समस्या आई है, कोई जातीय धार्मिक तनाव हुआ है, एक मौका भी ऐसा कोई नहीं है कि आपस में हमारे मतभेद रहे हों।
ईमानदारी से बताइएगा बालियान जी, जब तक जयंत चौधरी इधर नहीं आए थे एनडीए में BJP के साथ, तब तक आप पश्चिमी यूपी में BJP के सबसे बड़े चेहरे थे। उनके आने के बाद बहुत से लोग कहते हैं कि आप थोड़े असहज हो गए क्योंकि आपकी अहमियत अब कम हो जाएगी। जयंत चौधरी भी आ गए, वो किसान नेता हैं, किसान पार्टी है उनकी, चौधरी चरण सिंह के पोते हैं वो।
देखिए, बहुत बड़े परिवार से हैं चौधरी जयंत सिंह और बिल्कुल मैं भारतीय जनता पार्टी में हूँ, मैं कोई बाहर से आयातित नहीं हूँ, मैं पैदाइशी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता रहा हूँ, मैं हमेशा से रहा हूँ। अब हमारे परिवार में एनडीए में जयंत चौधरी जी आए हैं, उनका स्वागत है, कोई ऐसा हिस्सा नहीं है, उनकी अपनी पार्टी है, मैं भारतीय जनता पार्टी में हूँ, हम आज गठबंधन में और हम दोनों भाइयों की तरह मिलकर काम करेंगे, पश्चिम उत्तर प्रदेश को बेहतर बनाने का प्रयास करेंगे। कोई ऐसा हिस्सा नहीं है, मेरे बहुत ही मधुर बहुत अच्छे संबंध हैं, हमारी खूब बातचीत होती है, कहीं कोई ऐसा हिस्सा नहीं, हम बिल्कुल भाइयों की तरह पश्चिम उत्तर प्रदेश में काम करेंगे और कोशिश करेंगे गठबंधन हमेशा बना रहे।
मतलब जब आपने अजीत सिंह को हराया था और BJP आरएलडी उस इलाके में आमने सामने थे, तब भी आप कह रहे हैं कि चौधरी चरण सिंह के परिवार से, अजीत सिंह से, जयंत चौधरी से आपके रिश्ते बिगड़े नहीं, कोई कड़वाहट नहीं आई, दोस्ती बनी हुई थी?
नहीं, जब चौधरी अजीत सिंह चुनाव लड़ने के लिए आए, तीन महीने मुजफ्फरनगर रहे। मैंने हर मीटिंग में हमेशा कहा कि चौधरी अजीत सिंह मेरे से बड़े नेता हैं। चौधरी साहब ने भी तीन महीने कभी एक शब्द नहीं कहा। हम बड़ी शालीनता से बहुत अपने आप को मेंटेन करते हुए दोनों ने चुनाव लड़ा। चुनाव का रिजल्ट पार्टियां लड़ती हैं, चुनाव ऐसा नहीं होता कि कोई व्यक्ति चुनाव लड़ रहा। उधर सब राष्ट्रीय लोकदल था, सपा थी, बसपा थी, कांग्रेस था, मैं भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद था। व्यक्ति नहीं होती है तो विचारों की लड़ाई है और पार्टियां चुनाव लड़ती हैं। तो मेरे चौधरी साहब से बड़े अच्छे संबंध थे। मैं एक वाकया सुनाता हूं आपको। मैं नॉमिनेशन के लिए जिस दिन गया तो पांच आदमी मेरे साथ थे, पांच आदमी चौधरी सिंह के साथ थे। तो मैं पहले पहुंचा था, चौधरी साहब बाद में पहुंचे। तो जो अपने चुनाव अधिकारी थे उन्होंने कहा कि आप पहले आइए। तो मैंने नॉमिनेशन वाले दिन कहा नहीं, मैं बाद में आऊँगा, चौधरी साहब बड़े हैं, चौधरी साहब पहले नॉमिनेशन करेंगे, मैं प्रतीक्षा कर सकता हूँ, उनके बाद में नॉमिनेशन करूंगा।
क्या बात है, क्या बात है,
ऐसा सम्मान हमेशा मेरे, मैंने दिखाया और उन्होंने हमेशा प्यार दिखाया।
हाँ
ये 2019 की बात बता रहा हूँ, उस चुनाव की।
क्या बात है, तालियां बजा दीजिए एक बार संजीव बालियान की इसी दिलदारी के लिए। क्या बड़ा दिल दिखाया आपने बालियान जी, वो घटना आपने बहुत अच्छा किया, ये बताया आपने, हमारे दर्शक भी जानेंगे। उत्तर प्रदेश में और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इस बार कितनी सीटों पर आप जीत का दावा कर रहे हैं? दोनों में, पश्चिमी यूपी में भी और पूरे यूपी में।
देखिए, मुझे तो कई बार ऐसा लगता है, हमने 2014 में तिहत्तर सीटें हमने टोटल जीती थी पूरे उत्तर प्रदेश में शायद। मुझे लगता है उसका रिकॉर्ड हंड्रेड परसेंट जीत टूटेगा, जितना मेरा आकलन है। उसमें से हम 2014 से ऊपर जाएंगे। कितने ऊपर जाते हैं तो जनता बताएगी, क्योंकि मैं ज्योतिषी वाला काम मेरे पास आता नहीं, मैं ज्योतिषी के पास कभी गया भी नहीं जीवन में। और जो जनता को तय करना उसकी पहले भविष्यवाणी कर दो तो कई बार ऐसा लगता है कि अहंकार कर रहा है। और चूंकि जो जनता को निर्णय लेना है वो वो लें। माहौल मुझे ऐसा दिखाई देता है कि 2014 से आगे जाएंगे हम।
2014 से ज्यादा सीटें जीतेंगे, मतलब बहुत सारे नेता आपके 80 में 80 कह रहे हैं और टारगेट है 370 BJP, 400 पार एनडीए, हो जाएगा?
जी बिल्कुल होगा, मुझे लगता है। मैं अस्सी इसलिए नहीं कह रहा कि कई बार बातचीत में कभी भी राजनीतिक जीवन में मुझे अहंकार से कोई बात कहना मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो निर्णय जनता का है, किसी को बुरा लग जाएगा, अच्छा भाई ऐसी बात कह रहा है, लेकिन मुझे भी लगता है कि ऐसा हो सकता है, अस्सी में से अस्सी आ सकती है, मुझे भी लगता है, लेकिन उससे ऊपर तो रहेंगे रहेंगे 2014 से।
आप बड़ी बात कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि अखिलेश और राहुल दोनों मिलकर भी इस बार कुछ नहीं कर पाएंगे उत्तर प्रदेश में। यूपी के दो लड़के, कैंपेन याद है ना आपको?
बिल्कुल याद है, और ये तो तय है, एक लड़का तो केरल चला गया, वो वापस खुद नहीं आ पा रहा बेचारा, दूसरों को क्या जिताएगा जो खुद चुनाव नहीं लड़ पा रहा हो। आप सोचिए इस बात को। अमेठी इतनी पुरानी सीट उनकी रही है, पिछली बार ही वो वायनाड चले गए थे छोड़कर अमेठी को, और इस बार तो मुझे जो सूचना मिल रही है कि शायद पता नहीं अमेठी शायद ना लड़े, तो जो खुद नहीं लड़ सकते वो दूसरों को क्या लड़ाएंगे।
अमेठी से लड़े राहुल गांधी तो हार जाएंगे इस बार भी, आपका यह दावा है क्या?
पक्का शत प्रतिशत स्मृति ईरानी जी अमेठी की दूसरी बार सांसद बनेंगे।
और रायबरेली से प्रियंका गांधी चुनावी मैदान में कूदी तो क्या होगा संजीव बालियान?
इस बार उलटफेर होगा रायबरेली में, जो अमेठी में पिछली बार हुआ था वो इस बार रायबरेली होगा। मैं पिछली बार अमेठी चुनाव में रहा था, करीब बीस से ज्यादा दिन से ज़्यादा रहा था, तो उस इलाके को मैं अच्छी तरह जानता हूँ, थोड़ा सा काफ़ी दिन चुनाव में वहाँ रहा। तो इस बार रायबरेली का रिजल्ट वो होगा जो पिछली बार अमेठी का होगा, अप्रत्याशित होगा, भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी।
पर सोनिया गांधी जीती थी पिछली बार रायबरेली का चुनाव, मोदी लहर में भी उनको आप हरा नहीं पाए थे, इस बार आप कैसे दावा कर रहे हैं प्रियंका को हरा देंगे?
बिल्कुल 2014 से बड़ी लहर तो 2019 में थी, अगर आप देखेंगे सीटों की संख्या में उत्तर प्रदेश में चाहे हम कम रहे हो, और 2019 से बड़ी लहर मुझे 2024 में दिखाई दे रही है। ये इतनी बड़ी लहर है कि चुनाव बहुत से नेता चुनाव ही नहीं लड़ना चाह रहे। आप उनसे पूछियो, समाजवादी पार्टी कांग्रेस के तो बहुत से उम्मीदवार, मुझे ऐसा लगता है कि अगर उन्हें ऑप्शन दे दिया जाए कि भाई दोबारा एक बार आप चुनाव लड़ना चाहेंगे नहीं चाहेंगे, तो 50% उम्मीदवार तो शायद चुनाव भी ना लड़े।
अच्छा, आप कह रहे हैं 370 BJP, 400 एनडीए, और यूपी में आप कह रहे हैं कि हो सकता है सारी की सारी सीटें आप जीत जाएं। ऐसे में तो प्रधानमंत्री को वाराणसी से अपनी सीट रिकॉर्ड अंतर से जीतनी चाहिए।
जी,
आपका क्या मानना है वाराणसी के बारे में?
वाराणसी रिकॉर्ड अंतर से ही प्रधानमंत्री जीतेंगे, और हो सकता है उत्तर प्रदेश में तो सबसे बड़ी जीत होगी, देश में भी बड़ी जीत हो सकती है।
ओके, आपको क्या, आपका दावा और आपकी समझ क्या है इस बार पूरे देश का जाट वोटर किसे वोट देगा संजीव बालियान?
देखिए, पिछली बार भी आप याद कीजिए 2019 में भी हम जहां सबसे ज़्यादा जाट हैं वो है हरियाणा प्रदेश, वहां भी हम 10 की 10 लोकसभा जीते थे। हम करीब पिछहत्तर से ज़्यादा विधानसभाओं में आ गए थे। वो अलग बात है कि जब विधानसभा चुनाव आया तो पिछहत्तर से घट के हम 40 रह गए थे, वो एक अलग बात है। राजस्थान देखिए, सबसे ज़्यादा जाट परसेंटेज के हिसाब से हरियाणा में है और पॉपुलेशन के हिसाब से राजस्थान में। राजस्थान हम 25 के 25 14 में जीतते, 25 के 25 19 में जीतते। तो दिल्ली में आप देखिए, फिर दिल्ली में जाट है, दिल्ली में अमित शाह के साथ। जब लोकसभा चुनाव आता है, विधानसभा में बंटवारा हो सकता है कि कोई कहीं चला जाए, कोई कहीं चला जाए, लेकिन जब जब लोकसभा चुनाव आता है 14, 19 और 24, पूरे देश का जाट मतदाता भारतीय जनता पार्टी के साथ पहले भी था और आज भी है।
अब हरियाणा से देखिए, इसी सवाल से जुड़ा हुआ मेरा अगला सवाल है। हरियाणा से खबर ये आ रही है कि वहां BJP और जेजेपी के गठबंधन में दिक्कत आ गई है, पूरी सरकार ने इस्तीफा दे दिया है, गठबंधन शायद टूट रहा है और हो सकता है कि विधानसभा चुनाव लोकसभा चुनाव के साथ हो जाए। अब दुष्यंत चौटाला अगर वो अलग लड़े, BJP अलग लड़ी, आप कैसे दावा कर रहे हैं कि सारा जाट वोटर आपके साथ आएगा?
मैं पूरा सवाल आपका आ नहीं पाया, बीच में वो रहेगा डिस्टर्बेंस, मैं माफी चाहूंगा, दोबारा एक बार आप पूछेंगे।
मैं कह रहा हूं खबर ये आ रही है BJP और जेजेपी, दुष्यंत चौटाला के साथ BJP का गठबंधन टूट रहा है, वहां सरकार ने इस्तीफा दे दिया।
जी
हमारे पास अभी थोड़ी देर पहले एक खबर आई है।
जी
अगर अलग अलग लड़ेंगे दुष्यंत चौटाला और BJP और लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव भी हो गए अगर, तो जाट किसके साथ जाएगा?
जी, मुझे भी मिले। देखिए, मैं आपको बताता हूं कि पहली बात तो गठबंधन कभी नहीं था, हम सरकार चलाने के लिए साथ आए थे जेजेपी और हम लोग, और भारतीय जनता पार्टी शायद पहले ही कह चुकी, जितनी मेरी सूचना है कि 10 की 10 सीटें भाजपा लड़ेगी, चूंकि 10 की 10 सीटें हमारे पास थी। फिर भी मैं हमेशा एक बात कहता हूं ईमानदारी के साथ, विधानसभा में वोट देने का पैटर्न अलग होता है और लोकसभा पैटर्न अलग होता है। विधानसभा में बंटवारा जहां जहां होगा वो अलग स्थितियां होगा, निश्चित रूप से होगा, हरियाणा में भी होगा, लेकिन लोकसभा में ज़्यादातर सब लोगों की पसंद भारतीय जनता पार्टी होगी। पर्टिकुलर जाति की बात बार बात करें, क्योंकि देखिए कोई एक जाति कभी राजनीतिक परिणाम नहीं दे सकती, सर्व समाज को साथ लेकर चलना पड़ता है। एक जाति से कभी कोई गांव का प्रधान भी नहीं बन सकता। और भारतीय जनता पार्टी की अच्छी बात यह है कि यहाँ सभी जातियों के नेता, न तो किसी एक जाति की पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, अलग अलग पार्टियां अलग अलग जातियों को बिलोंग करती है, अलग राजनीतिक घरानों से हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी एकमात्र ऐसी पार्टी जिसमें सभी जाति सभी धर्मों का समावेश है। इसमें आप कोई उठा के देख लीजिए, सबकी सहभागिता है। तो जब 2000 जब जब मोदी जी की बात आती है तो जाति और धर्म के संबंध टूटते हैं।
और किसान इस बार किसे वोट देगा संजीव भाई आपके हिसाब से? किसान तो बहुत है ना इस देश में।
भा, भारतीय भारतीय जनता पार्टी,
हाँ, ये दावा आप कैसे कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं?
आप देखना ऐतिहासिक,
जबकि किसान आंदोलन चल रहा है, एक बार पहले भी हुआ था, आपको कानून वापस लेने पड़े, इस बार फिर से चल रहा है, एमएसपी की मांग हो रही है।
मैं इसलिए कर, देखिए, अगर किसानों की कोई बात है तो निश्चित रूप से काम हो भी रहा होगा सरकार, और चुनाव के बाद और करेंगे। और मैं वापस लेने को अच्छा मानता हूं। अगर किसी हम किसी बात पे अड़े थे, उसे सुलझाने के लिए सरकार ने वापस लिया तो कोई भी दिक्कत नहीं, किसानों की बात मानी, उनका सम्मान किया हमने। और इस समय कहीं देश में कोई किसान आंदोलन मुझे तो दिखाई नहीं देता, ना पश्चिम उत्तर प्रदेश में दिखाई दे रहा, ना हरियाणा में। पंजाब के एक बॉर्डर पे कुछ संगठन जरूर बैठे हैं, जो सबसे बड़ा धड़ा है एसकेपी, उसने अपने आप को उससे अलग कर रखा है इस समय पे। तो कहीं आंदोलन कुछ लोग एक जगह जरूर बैठे हैं बॉर्डर पे, लेकिन कोई गांव में आके आप देखिए आपको कहीं आंदोलन दिखाई दे। पंजाब जाइए, हरियाणा जाइए, उत्तर प्रदेश आइए, किसी गांव में आपको कोई आंदोलन अभी दिखाई नहीं देगा इस समय पे।
इंडिया गठबंधन इस बार आपके हिसाब से क्या कर पाएगा संजीव बालियान? कई राज्यों में बन गया, सीट शेयरिंग भी हो गई है।
पहले से नीचे जाएगा, पहले से नीचे जाएगा।
पर पहले तो था ही नहीं, पहले तो यूपीए था, इस बार तो अलग गठबंधन बना है, उसका नाम है इंडिया, INDIA।
वो गठबंधन का नाम बदला है तो वही लोग, नया क्या है? ये 2017 में साथ लड़े थे समाजवादी पार्टी की, अब भी साथ है, आपस में घूम फिर के वहीं रहते हैं। ज्यादा फर्क तो मैं मानता नहीं कोई ज्यादा फर्क होगा इस बात।
ओके संजीव बालियान, एक मंत्री के तौर पर अगर मैं आपसे कहूं कि आप खुद को 10 में से नंबर दें पिछले 5 साल के काम पर, कितने नंबर देंगे मंत्री संजीव बालियान खुद को 5 साल के काम के लिए?
दे नहीं पाऊंगा, क्योंकि खुद को कभी कोई नंबर दे तो बेईमान ना करेगा। ये नंबर मुझे मंत्री बना, मुझे सांसद बनाया मुजफ्फरनगर की जनता ने, पार्टी ने टिकट दिया था, मंत्री बनाया आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री जी ने, तो नंबर देने का काम उनका है, खुद को नंबर देने का काम मैं नहीं करना चाहता।
बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया आपसे बात करके संजीव बालियान। आपने समय निकाला News 24 के मंथन कार्यक्रम के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जोरदार तालियों के साथ हम आपका शुक्रिया कर रहे हैं और शुभकामनाएं आपको इस चुनाव के लिए।
धन्यवाद,
Sanjeev Balyan, thank you so much, बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।